आप अपना प्रेजेंटेशन कैसे फिनिश करते हैं, आप अपना टॉक कैसे इंड करते हैं, आप अपनी बात कैसे खतम करते हैं, इस पे डिपेंड करता है कि आपको आपको कितना याद रखेगी, क्या वो आपको कुछ दिन याद रखेगी या आपको सालों साल दर याद सब्सक्राइब करें और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इसे नौ टिप्स जो आपकी इसमें बहुत करने वाले हैं इन तक वीडियो को जरूर दिखेगा अलो दोस्तों मेरा नाम है हरेतों स्विवास्तों आपको पॉब्लिक स्पीकिंग और स्टोरी टेलिंग स्मॉल टाउन बिगर ड्रीम और अब हम हर हफ्ते दो वीडियो ऐसा लेकिए आ रहे हैं जिससे आपको कम्यूनिकेशन पॉब्लिक स्पीकिंग स्टोरी टेलिंग और उसके अराउं जो भी टॉपिक से उसमें बहुत सारा अमेजिंग वालियोबल कॉन्टिट मिने वाला है अगर आपने अब इदर सब्सक्राइब नहीं किया है लीज कंसेडर सब्सक्राइबिंग लेट्स गेट साटर तो रिसर्ट शो करता है कि आपका सिर्फ स्टार्ट और इंड की याद करती है तो वेरी वेरी इपॉर्टेंट कि हम अपना एंड बहुत ही अच्छे से करते हैं तो stay tuned let's start the first mistake to avoid is ending your presentation ending your speech with a Q&A you can say okay thank you that was all and now we'll have a Q&A जब आप ऐसा करते हैं तो chances हैं कि it will depend की kind of question you will get अगर किसी ने आपको बहुत जादा क्रिटिसाइज कर दया किसी ने आपसे कुछ ऐसा पूफिया जो आपको आइडिया नहीं है या किसी ने आपसे वो question पूश लिए जो आपको नहीं पोस्ट ने थे आपको impression थवस्त हो जाएगा आपको impression विकार हो जाएगा तो never end with a Q&A आप what you can do is you can say okay now for the next five minutes we will have a question and answer and then I have a final remarks that I want to say जो जो आप इस तरीकी से करते हैं तो you are still saving your face even if Q&A वे कुछ उपर नीचे हो गया you can still have a power closure to keep the impression high and tight let's go to tip number two वहाँ सारे लोगों की इनर्जी एंट तक आते आते लोगों slow और खत्म हो जाती है तो कहते हैं okay that was all thank you so much मत करो अगर आपको अपना impression बढ़िया बनाना है अगर आपको masterfully end करना है आपका especially start or end high note bonus यह ताकि लोगों को energy message so they should feel powerful motivated किसी भी अच्छे motivational speaker को देखिए they will always end on a higher note or on an emotional note they will never be casual in their ending make sure low energy or just plain thank you and all पर नहीं finish करें number three and this is a big mistake people have and that is वो थीन चीज़ों के बारे में बात कर रहे थे पूरे प्रेज़ेंटेशन वे एंड में 30 सेंड गया वो कुछ नया ही लेकिया है and you are leaving your audience in a state of confusion अगर आप देख रहे हैं it makes sense कि आपने कुछ नया दिखा दिया क्या आपको लोगो season two देखना है but if you are giving a presentation अगर आपको कोई speech देनी आपको talk देनीए go with the plan and don't introduce anything that you didn't discuss during your talk अगर आप लास के 30 सेंड या एक रन में कुछ नया लेने की चक्कर में but don't bring a real irrelevant on new point at the end tip number 4 जो लास्ट मिस्टेक हम discuss करने वाले हैं why are leaving your audience glueless let's say आप पाते करें थे global warming and suddenly you started talking about artificial intelligence and your audience will be what what was his talk about यह करना कहना क्या चाहा रहें make sure कि your ending is tight and you are not leaving your audience glueless बहुत सारे मेरे साइंटिस्स ट्रेंड जो लास में कुछ इतना बड़ा जार्गन बोल जाते हैं जिसका किसी को कोई आडिया नहीं है and your audience is confused so don't do these four mistakes which is end with a question and answer and on a low energy note or just saying plain thank you ऐसा कुछ पॉइंट लेकिया हो जिसके बारे में आपने फूरी प्रेजेंटेशन में बात ही नहीं की या audience को क्लूनेस कर दो तो let's move on to what you can do to masterfully end your presentation तो आईए बात करते हैं आप क्या कर सकते हैं क्या ऐसी टिप से क्या इस तरीक हैं जिससे आपका ending आपका closest solid हो are you ready okay let's go to tip number five आप जो भी वाते की हिए उसकी एक सम्मरी दिए अगर आपने आदेगन टेका टॉक किया तो लास्ट के तीन या पाश्मरी के दो कि this is what we discussed when you give a summary of it it brings the recall values tell them what you're going to tell them tell them and tell them what you just told them the six tip is to end with a story or anecdote or a memorable now आप इसी audience को move करना चाहते हैं one of the best ways कि आप उनको कोई ऐसी कहानी को यह से किससे को यह से कोट विताये famous person का क्योंकि रिलेवेंट हो जिससे वो के दिबाव में छप जाएगा जो आप बात करना चाहा रहे थे वो उसके बारे में छप जाएगा वहाँ कैना रास है कि आप जआ शुट इसे विव बात करता हूं मारे याट प्रेसेंटेशन दे रहा है थे शोट पूं यह सब्सक्राइग करती शुट फर् अप डा था आप इसजिट इसक नित की in the moments of enjoyment by Raul Smitry. Now this code is very relevant and you can really use it for your ending. Find a relevant story, find a relevant anecdote and use that in your talk. Number seven, to give your audience a challenge. And how do you do that? You motivate them, you inspire them, so you give them a challenge. I want to challenge you guys, you go home to your house. So find out that the one thing that you really enjoy and start spending five minutes every day on that. Now that is a challenge I want to give you and I want you to give to others. When you give a challenge to your audience, that becomes very sticky in their brain and they will probably make a note. Some of the members will also go and try to find that out. So give them a challenge when you are leaving. Number eight, this is not for no waste present. If you are starting professional speaking, do not try this. But if you are at certain level, this can prove to be a game changer. This can be a game changer. How you can actually circle back. So if you have not seen how to open your talk, I will put the link over here. And one of the best ways to open is by giving the story. End ways to say circle back. That becomes an amazing unforgettable presentation as they say. And now at the hand, now way or final tip ki tarap. Ye tip aisa hai, joki evergreen hai. And aap dhekhoi ki har bada presenter, har bada motivation speaker use that. And that is called call to action. Aap apne audience ko motivate karke unko kuch aapko call to action dhena hai. For example, go ahead and buy this book. Go and subscribe to this channel. Go and talk to three of your friends. Go and call up your parents. What you are doing is, you are giving them a call to action. And when you do this, when you end your talk with a call to action, your audience feel motivated and inspired to take an action. And that makes you unforgettable. That makes you memorable. Aapko ek summary dhe ta haun, joh humnye naut tips aaj ke discuss ki hai. Pahla pehne chartik joh apko nahi karne hai. Inde with a Q&A, inde on a low energy node, or just a plain thank you. Bringing a point you need even talk about. And 14th aapne audience ko clueless word dhena. And then we discuss about five things you can do. Five ways you can end your presentation masterfully. And first one is giving a summary of what all points discussed. Ending with a story or anecdote or a memorable relevant quote. Giving them a challenge to work upon. Number four is circling back to your starting story. And fifth and the final tips or final way to end your presentation was to giving them a call to action. I hope aapko yeh sare naut tips achse laghe. Please comment me betaheegah koon saa aapko sagsse achse lagha. Or aap koon saa aur aise tips or tricks use karthe hai. Aaptonne presentation ko masterfully end karne ke liye. As always, I'm gonna end with until next time. Keep learning, growing and keep going out of your comfort zone. This is Aritosh. I'm gonna see you in the next video. Take care, stay safe and stay blessed.